श्री डोंगरेजी महाराज अपने तत्वार्थ रामायण में लिखते हैं कि विद्याध्ययन के लिए चारों भाई जाते हैं। वशिष्ठ गुरु ने चारों भाइयों को उपनयन संस्कार किया। रघुनाथ जी के भाइयों के साथ वशिष्ठ गुरु जी के घर विद्याध्ययन के लिए जाने लगे। प्राचीन काल में ऐसी मर्यादा थी कि बड़े राजा का पुत्र हो, उसको भी पढ़ाने के लिए कोई गुरु राजमहल में नहीं जाता था। राजकुमार गुरु के आश्रम में जाकर ही वेद शास्त्र का अध्ययन करता था। आजकल तो मास्टर लड़के को पढ़ाने के लिए घर जाता है। मास्टर घर में पढ़ाने आवे तो लड़का ऐसा समझता है कि मेरे बाप ने ये एक नौकर रख लिया है। मास्टर में कोई श्रद्धा होती नहीं है। अरे ये तो ज्ञान ध्यान करने वाला गुरु है। गुरुदेव का ऋण अनंत है। सदगुरु की कृपा ही ज्ञान सफल होता है। श्री राम पढ़ने के लिए वशिष्ठ जी के आश्रम में जाते हैं। श्री राम परमात्मा है, परंतु इस संसार में आने के बाद राम जी को भी गुरुदेव जी की आवश्यकता पड़ती है। ये संसार ऐसा मोह माया है कि इसमें जो आता है उसे थोड़ी माया तो व्याप्ति होती है। कोयले की खान में कोई उतरे और बढ़ चढ़ कर बातें करे और मैं बहुत चतुर हूँ, सावधान रहता हूँ, जिससे मुझे तनिक भी काला धब्बा न लगे। क्या ये शक्य है? अरे जो कोयले की खान में उतरता है उसे तो धब्बा लगना ही है। संसार माया में है। इस माया में संसार में जो कोई आया उसे तो माया ही की व्याप्ति है। संसार में आया उसको माया से संघर्ष में आना ही पड़ता है। माया बिना कोई काम होता नहीं है। अग्नि के बिना रसोई बनती नहीं है। अग्नि उपयोगी है, परंतु मनुष्य उसके साथ विवेक से प्रेम करता है। अग्नि को कोई हाथ में लेता नहीं, चिमटे से उठाता है। माया को पकड़ना होता है, परंतु उसे अग्नि की तरह पकड़ना चाहिए। उसे विवेक रूपी संडासी से पकड़ो। संसार में माया का उपयोग भले ही करो, परंतु माया के गुलाम मत बनो, माया के अधीन मत बनो। जो माया के अधीन होता है उसे माया मारती है। अनादिकाल से माया और जीवन द्वंद्व निरंतर चलता रहता है। माया जीव को इस जगत के विषयों में फंसाए रखती है। माया जीव को फंसाती है, माया फंसाती है कि स्त्री में सुख है, पैसे में सुख है, संसार में सुख है। जीव जहाँ जाता है वहीं माया उस साथ जाती है। जीव माया में मिल जाता है। माया जीव को ईश्वर के पास जाने नहीं देती। जो ईश्वर के पीछे पड़ता है वो माया को दूर कर सकता है। माया अति दुस्तर है। उस जिसको माया के तरने में इच्छा हो उसे प्रत्येक इंद्रिय के ब्रह्मचर्य का पालन एवं नियम से एकांत में बैठकर ईश्वर का ध्यान करना चाहिए। माया से तरने की इच्छा हो तो उसे स्वतंत्र रहना चाहिए नहीं। ऐसा योग्य गुरु की शरण में जाना चाहिए कि संत के चरणों का आश्रय लेना चाहिए, संत की आज्ञा में रहना चाहिए, संत की आज्ञा अनुसार साधन करना चाहिए। माया से बचना हो तो दुष्ट सदगुरु की शरण में जाना अत्यंत आवश्यक है। श्री रामचंद्र जी तो परमात्मा है, माया रहित है, शुद्ध है, ब्रह्म है। राम जी जगत को ज्ञान देते हैं, मैं ईश्वर हूँ। उस पर भी मुझे गुरु सदगुरु की आवश्यकता पड़ती है। आजकल तो बहुत से लोग आराम कुर्सी पर पड़े पड़े पुस्तकें पढ़कर भी ज्ञानी हो जाते हैं और व्याख्यान भी अच्छा करते हैं। पुस्तकों को पढ़कर मिला हुआ ज्ञान कुछ तुमको कदाचित दो पैसा प्राप्त करा दे, प्रतिष्ठा दिला दे, परंतु अंदर की शांति दिलाएगा नहीं। पुस्तकें पढ़कर मिला हुआ ज्ञान भूल जाता है। छह आठ महीने कोई भी न पढ़े तो धीरे धीरे उसको भूलने लग जाता है। पुस्तकों से मिला हुआ ज्ञान पुस्तकों में ही रहता है, मस्तक में आता नहीं और आ ही जाए तो ठहरता नहीं। परमात्मा की कृपा जिसको ज्ञान मिला है वह ज्ञान भूलता नहीं। जिसको सदगुरु की आशीर्वाद मिला है, जिसने सदगुरु की सेवा की है, उसका मन स्थायी होता है। गुरुदेव के आशीर्वाद से ज्ञान में स्थिरता आती है। ज्ञान मिलता बहुत कठिन है नहीं, अपितु ज्ञान का स्थिर रहना बहुत कठिन है। मनुष्य मूर्ख नहीं है, परंतु मनुष्य का ज्ञान स्थिर रहता ही नहीं है। परमात्मा जिसको ज्ञान देते हैं उसी का ज्ञान स्थिर रहता है। परमात्मा को जिस पर दया आई उसी को विषयों में वैराग्य दिखता है, उसी को संसार में सुख तुच्छ लगते हैं। संसार सुख में मन से घृणा आवे तो मानना चाहिए परमात्मा ने कृपा की है। पूर्ण संयम के बिना ज्ञान आता नहीं। पुस्तकें पढ़कर शब्द ज्ञान मिलता है, उसे अभिमान हो जाता है। सदगुरु कृपा से, ईश्वर कृपा से प्राप्त हुआ ज्ञान विवेक, विनय, विवेक और सदगुरु आचार आता है। सदगुरु से ही संसार सागर में माया मगर से बचाती है, अंदर की वृत्तियों का विनाश करते हैं, वासना विचार विकार मिटा देते हैं और संसार सागर को उसे पार करा देते हैं। ऐसे सदगुरु आज अपेक्षा होती है और केवल पुस्तकीय ज्ञान का प्रचार करता है। बहुत वर्षों तक पुस्तक पढ़ते हुए भी जो ज्ञान प्राप्त होना होता है नहीं, वह संत की कृपा से क्षण मात्र में हो जाता है। किसी संत महापुरुष की तन मन धन से सेवा करोगे तो संत का हृदय पिघलेगा और अंतर का आशीर्वाद प्राप्त होगा। सेवा से विद्या सफल होगी। राम जी के गुरुकुल में रहकर गुरु जी की सेवा करने लगे। श्री कृष्ण ने भी सांदीप ऋषि के आश्रम में रहकर गुरु जी की खूब सेवा करके ज्ञान प्राप्त किया। भगवान शंकर पार्वती माँ से कहते हैं, देवी जिन परमात्मा से श्वास वेद प्रकट होते हैं, वे भगवान आज वशिष्ठ गुरु के घर पढ़ने लग बैठे हैं। धनुर्वेद का अध्ययन प्रभु ने वहां किया, समस्त वेद शास्त्र का अध्ययन किया। राम जी ने वशिष्ठ जी के पास पैसा कमाने की विद्या नहीं पढ़ी, अध्यात्म विद्या पढ़ी। आध्यात्मिक स्वरूप क्या है, परमात्मा क्या है, कैसा है, आत्मा और परमात्मा संबंध क्या है, ये जगत क्या है, जीवन क्या है, जीवन का लक्ष्य क्या है, इस अध्यात्म विद्या का राम जी ने अध्ययन किया था। आजकल अधिकतर कॉलेजों में पैसा कमाने की विद्या पढ़ाई जाती है। जीवन में पैसे की आवश्यकता है, परंतु पैसा मुख्य नहीं है, परमात्मा मुख्य है। अपने ऋषि ने धन को साधन माना है, साध्य नहीं। पैसा कमाने की विद्या तो वेश्या को भी आती है, वेश्या पर्याप्त धन कमाती है। पैसा कमाने की विद्या कोई विद्या नहीं है, अध्यात्म विद्या ही विद्या है। संसार बंधन में छुड़ाने वाली वो विद्या ही है सच्ची विद्या। आजकल ज्ञान तो बहुत बड़ा है, परंतु ज्ञान का उपयोग छल कपट करने में ही होता है। ये भी ज्ञान क्या ज्ञान है? ये कोई विद्या कही जा सकती है? सच्ची विद्या तो ये है कि जिसको प्राप्त होने पर आत्मस्वरूप का ज्ञान हो। शरीर और इंद्रियों का सुख मेरा सुख नहीं है, शरीर से भिन्न हूँ, शरीर से आत्मा अलग है, ऐसा ज्ञान प्रदान करे, वही विद्या सच्ची है। सच्ची विद्या वही है जो जीव को प्रभु के चरणों में ले जाती है, मुक्ति दिलाती है।
ज्ञान जैसा कमाने के लिए नहीं, प्रतिष्ठा प्राप्त करने के लिए नहीं, अपितु परमात्मा को प्राप्त करने के लिए है। ज्ञान ईश्वर का आराधना करने के लिए, परमात्मा के साथ एक होने के लिए ज्ञान का फल पैसा अथवा प्रतिष्ठा नहीं, ज्ञान की उपलब्धि परमात्मा है। परंतु आजकल बड़े बड़े विद्वान पूरे दिन पैसों के पीछे पड़े रहते हैं, रात्रि को कामान बनते हैं। जिसके जीवन में पैसा और काम सुख मुख्य है, उसका जीवन व्यर्थ है। विद्या का उपयोग भोग के लिए करे वह विद्वान नहीं। विद्या का उपयोग जन्म मरण के चक्र से छूटने के लिए करे वह विद्वान है। विद्या का साथ संयम का शिक्षण मिले, सदाचार का विशेष शिक्षण मिले तो ही विद्या सफल होती है। प्राचीन काल में ऋषि ब्रह्मचारी को विद्या का साथ संयम समाचार सदाचार का शिक्षण देते थे। पढ़ाने वाले ऋषि जितेंद्रिय थे, विरक्त थे, इसलिए पढ़ने वाले विद्यार्थी भी संयम उत्पन्न होता था। संयम ही सुख देने वाला है। विद्यार्थी अवस्था में संयम की अवस्था में आवश्यकता है। गुरुकुल में रहकर तीन बार संध्या करना, वेदाध्ययन करना, सदा भोजन, सादा भोजन करना, गुरु की सेवा करना, इन सब प्रकार के सद्गुणों का संग्रह करते हुए संशय और सात्विकता विद्यार्थी जीवन में उतारते हैं। बड़े बड़े राजाओं के बालक भी गुरुकुल में रहने वाले सदा भोजन करते हैं और सदा जीवन व्यतीत करते हैं। गुरु के संस्कार विद्यार्थी में आती है। आजकल पढ़ाने वाले शिक्षक आचार्य निवासी होते हैं, वे इसलिए पढ़ने वाले विद्यार्थी भी विलासी बनते हैं। डिग्री मिले इससे गुरु होने का अधिकार मिल नहीं जाता। विलासी जीवन बिताने और वह संक्रांत शंकर भाष्य पढ़ाए उसका कोई अर्थ नहीं है। गृहस्थाश्रम में विलासी जीवन व्यतीत करे वह क्षम्य है, परंतु विलासी विद्यार्थी विलासी जीवन बिताए वह क्षम्य नहीं है। विद्यार्थी विलास में फंसे हो इसका नाश हो जाता है। भारत में जब ब्रह्मचर्य का आश्रम था तब तक भारत भूमि में दिव्य थी। ब्रह्मचर्य की प्रजा छिन्न छिन्न हुई, तब से वो अपने देश की दशा बिगड़ने लगी। एक साधु ने हमसे कहा, अपने भारत की दशा कहाँ से बिगड़ी? इस देश में सिनेमा, रेडियो आए तब से भारत की दशा बहुत बिगड़ी लगी। सशिक्षण के दूसरे प्रवेश हुए तब से बहुत से बिगड़ी है। लड़के लड़कियां एक साथ पढ़े और संयम रखे ये कठिन है। शास्त्र में लिखा कि स्त्री का शरीर अग्नि के समान और पुरुष का शरीर घी से भरा हुआ घड़ा है। अग्नि के पास घी रखोगे तो पिघलेगा ही। इसलिए ब्रह्मचारी का स्त्री स्पर्श न करे, स्त्री का चित्र भी न देखे, श्रृंगार के गीत सुने नहीं और गाये भी नहीं। क्रम क्रम से संयम का पालन करे। श्री रामचंद्र जी ने पूर्ण संयम का पालन किया। छोटी अवस्था में थोड़े समय में उन्होंने वेदाभ्यास में पूर्णता प्राप्त कर ली। विद्याध्ययन के उपरांत श्री रामचंद्र जी पिताजी की आज्ञा लेकर तीर्थ यात्रा करने गए। वहां से लौटने के पश्चात उनके उनमें उदास छा गई। भगवान की ये लीला है, परमात्मा को इसको द्वारा जगत को वैराग्य उपदेश दिलाने की इच्छा थी। राम जी उपदेश देते हैं आचरण से, वे बहुत सोचते हैं नहीं, परंतु आचरण करके बताते हैं। राम जी ने जरा जीवन में वैराग्य का आचरण करके बताया। राम जी की उस समय सोलह वर्ष की अवस्था थी। वे विचार करने लगे कि जो आज खिला हुआ है उसे कल मुरझाना है, कुमलाना है। आज जो सुंदर दिखता है वह कल कुमलाना है। जिसका बिहार आज विकास है उसका आने वाला कल को विनाश है।
यौवन क्षण भंगुर है, वृद्धावस्था तो अवश्य आनी ही है। क्षणिक सुख के लिए मनुष्य पूरे दिन श्रम करे और उसी में जीवन बिगाड़े, ये अज्ञान है। इस जीवन को सच्चा सुख क्या है, सच्चा सुख कहाँ है? इस जगत में तो कुछ भी दिखाई देता है वह सब झूठा है, अनित्य है। ऐसे अनित्य सुख के पीछे जीवन गंवाने के समान अज्ञान क्या है? मुझे अब कुछ करना नहीं, मुझे शांति से बैठा रहना है। राम जी में वैराग्य जागृत हुआ। पीछे तो उनकी उनको खाना ही अच्छा नहीं लगता था, खेलना भी अच्छा नहीं लगता था, कोई मिल जाए तो वह अच्छा नहीं लगता था, बोलने की इच्छा भी नहीं होती थी। एकांत में पद्मासन लगाकर बैठ जाते, जहाँ बैठ जाते वहीं बैठ जाते। सेवक बारंबार आकर प्रार्थना करते, याद दिलाते, तब कहीं स्नान ध्यान संध्या पूजन आदि नित्य कर्म करते। शरीर अत्यंत दुर्बल होने लगा। दशरथ महाराज को चिंता हुई, मेरे राम को ये क्या हो गया? राम उदास रहता है, इसको कुछ भी अच्छा नहीं लगता। महाराज वशिष्ठ ने कहा, आप इन सबको कुछ समझाइए। वशिष्ठ ने राजा से धैर्य रखने को कहा। उसी समय वहाँ ऋषि विश्वामित्र पधारे। और इस तरह डोंगरे जी महाराज कहते हैं कि मैं आगे कथा का सुनाऊंगा। तब तक के लिए जय सिया राम।